ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जेड अक्षर से शुरू होता है तो इन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो जेड नाम के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp Number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो मित्रों, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम जेड अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा। आने वाले समय में छोटी मोटी बातों के कारण आपके घर के लोगों के बीच में नोक झोंक बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन धीरे धीरे यह नोक झोंक समाप्त हो जाएगा एवं आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा शानदार होगा एवं आपके घर के लोगों के बीच में प्यार बढ़ेगा, एक दूसरे के लिए सम्मान बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके घर में किसी व्यक्ति की शादी हो सकती है एवं उस शादी को पूरा करने में आपके घर के सभी लोग एकजुट होकर उस काम को पूरा करने में एक दूसरे का सपोर्ट बहुत ज़्यादा देंगे।
मित्रों, साल 2022 में आपके रिश्तेदार, आपके जान पहचान में या आपके सगे संबंधी में किसी व्यक्ति की दुर्घटना होगी एवं उस दुर्घटना में उस व्यक्ति के जीवन पर संकट आने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। एवं इसके अलावा साल 2022 में आपके घर में कोई धार्मिक अनुष्ठान होगा एवं उस अनुष्ठान के कारण आपके घर का माहौल बहुत ज़्यादा धार्मिक होगा। आपके घर के सभी लोग बहुत ज़्यादा प्रसन्न होंगे, बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके धन संपत्ति के बारे में। मित्रों, पैसों के दृष्टिकोण से साल 2022 आपके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपने कहीं भी पैसों का निवेश किया था तो आने वाले समय में उस निवेश के कारण आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, कहीं फंसा हुआ था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपने किसी भी व्यक्ति से कर्ज ले रखा था तो आने वाले समय में आपका कर्ज खत्म होगा एवं पैसों के मामलों में आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो उन लोगों के लिए आने वाला समय सामान्य रहेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके व्यापार के क्षेत्र में आपको फायदा तो मिलेगा, आपको लाभ तो मिलेगा, लेकिन आपको घाटा का सामना भी बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में अपने व्यापार, अपने व्यवसाय के क्षेत्र में आपको सावधानी बरतनी चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में सकारात्मक बदलाव होगा एवं आपके मेहनत से आपके बॉस एवं आपके सीनियर बहुत ज़्यादा खुश होंगे एवं आपके मेहनत के कारण आपके पद में उन्नति होगी, आपके सैलरी में कुछ वृद्धि अवश्य होगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक अब तक बेरोजगार हैं एवं आने वाले समय में यदि आप नौकरी करना चाहते हैं तो आने वाले समय में यदि आप नौकरी की तलाश करते हैं तो आपको नई नौकरी अवश्य मिलेगी। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके शिक्षा के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रूप से ठीक रहेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं तो आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में जिन चीज़ों के कारण आपके पढ़ाई लिखाई में आपको परेशानी होती हो, जिन चीज़ों के कारण आपकी मानसिक एकाग्रता भंग होती हो, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो अपने शिक्षा के क्षेत्र में, अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना करना होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में बुधवार के दिन आपको भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए एवं अपने पूजा पाठ से भगवान गणेश को आपको खुश करना चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।